हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। ये कोई क्लिक बेट वीडियो नहीं है, जो थंबनेल में, जो टाइटल में आपने पढ़ा है वो बात जो है सच है। यहाँ पे मैं प्रूफ के साथ आपको बताने वाला हूँ और ये चीज़ क्यों है और इसके क्या रीजंस है। यानी कि iPhone 12 mini जो है इस साल का, एप्पल ने यहाँ पे इस साल में चार आईफोन्स निकाले हैं और तीन साइजेस में निकाले हैं। एक है 6.1 इंचेस का आईफोन 12 और 12 प्रो मॉडल, दूसरा है 6.7 इंचेस का मैमथ साइज वाला आईफोन 12 प्रो मैक्स मॉडल, और यहाँ पे तीसरा जो साइज आता है वो आता है iPhone 12 mini, जो 5.4 इंचेस का, बड़ा ही क्यूट सा, बड़ा ही छोटा सा, लेकिन उतना ही पावरफुल जितने बड़े आईफोन्स है ये iPhone 12 mini है। तो iPhone 12 mini जो लोगों ने इतना पसंद किया, इतना प्यार किया, हम रिव्यूअर्स ने, टेक रिव्यूअर्स ने जिसको इतना प्यार दिया, इतना पसंद किया, वो आखिर क्यों हो रहा है flop? आइए इस वीडियो में चेकआउट करते हैं। यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे जो आपको नजर आ रहा है, देख सकते हैं आप, यहाँ पे साफ तौर पे लिखा है कि वेव 7 की रिसर्च के मुताबिक, यहाँ पे इनका जो रिसर्च है ये हमको बताता है कि iPhone 12 mini जो है it was the least popular iPhone, यानी कि जो चार आईफोन्स निकले हैं उसमें से सबसे कम बिकने वाला आईफोन इस साल का रहा है iPhone 12 mini. कितना कम? सिर्फ 4 से 5% सेल्स ही iPhone 12 mini जो है यूएसए के अंदर निकाल पाया है, यानी कि उतना ही बिक पाया है, सिर्फ 4 से 5% ओवरऑल जो जितने भी सेल्स हुए इन आईफोन्स के उसके अंदर। इस रिसर्च के मुताबिक दोस्तों इतना कम सेल हुआ है iPhone 12 mini का कि आईफोन 12 प्रो मैक्स जो इतना ज़्यादा महंगा आईफोन है, इंडिया में 1,30,000 रुपये का है, यूएसए के अंदर भी iPhone 12 mini के मुकाबले काफ़ी सिग्निफिकेंटली जो है वो महंगा है। उसने इसके मुकाबले काफ़ी बेहतर सेल्स किए हैं। उसके अंदर लोगों ने Camera को देखते हुए, जो यहाँ पे iPhone 12 Pro Max है उसके अंदर Camera के सेंसर जो है लार्जेस्ट है of all the iPhones, plus उसके अंदर सेंसर शिफ्ट इमेज स्टेबलाइजेशन है, लाइडार स्कैनर है, इसको देखते हुए उसके लिए लोगों ने जाना पसंद किया, लेकिन iPhone 12 mini के लिए जाना पसंद नहीं किया इसका इतना कम प्राइस होने के बावजूद उन आईफोन्स के मुकाबले। तो ऐसा क्यों है, क्या वजह हो सकती है? ये जो रिसर्च में हमारे सामने निकल के आई है ये सारी चीज़ें कि इस साल के iPhone 12 सीरीज का सबसे सस्ता आईफोन जो iPhone 12 mini है वो आखिर क्यों हो रहा है flop, इसके बारे में बात करेंगे। और ये भी बात करेंगे क्या आपको इन सब रीजंस के बावजूद जो मैं आपको बताने वाला हूँ iPhone 12 mini लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट और पहली चीज़ है जो इसका सबसे हाईलाइटिंग फीचर है iPhone 12 mini का, वो है इसका साइज़। इतना छोटा साइज़ है इसका कि ये चीज़ जो है बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाती है इसको अभी 2020 के या 21 के फ़ोन्स के लिए, क्योंकि यहाँ पे फ्लैगशिप स्पेसिफिकेशन है लेकिन इतना छोटा साइज़ है, एकदम वन हैंडेड यूज़ आप इसको कर सकते हो। बाकी आईफोन्स के मुकाबले जो है बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल, बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज़ है। लेकिन ये जो छोटा साइज़ है इसका, इतने ज़्यादा प्राइस के लिए, इंडिया के अंदर ऑलमोस्ट 70,000 का है, यूएस के अंदर 700 डॉलर के आसपास है। इतने महंगे प्राइस के लिए इतना छोटा जब साइज़ का आप आईफोन लेते हो तो इसमें काफ़ी सारे ट्रेड ऑफ्स भी आते हैं।
यहाँ पे नंबर वन ट्रेड ऑफ जो इसका साइज, जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो इसका ट्रेड ऑफ भी है, क्योंकि आज लोग अपने स्मार्टफोन्स को सिर्फ एक फ़ोन की तरह नहीं बल्कि एक मीडिया कंजम्पशन के डिवाइस के तौर पे भी लेते हैं, जहाँ पे उनको वीडियोस देखना है, मूवीज़ देखना है, on the go YouTube videos देखना है, गेमिंग करनी है, और इन सब के लिए इसका स्क्रीन साइज जो है वो छोटा है। मैंने अपने वीडियोस में पहले भी आपको बता चुका हूँ। छोटे स्क्रीन साइज की वजह से दोस्तों ईमेल को जब आप टाइप करते हो, ईमेल्स वगैरह लिखना पड़ता है, आजकल लोगों को ईमेल्स का जवाब देना पड़ता है ऑन द गो. मेरे तो मैक्सिमम ईमेल्स का जवाब मैं फ़ोन पे ही देता हूँ, हालांकि मेरे पास मैकबुक है, आईपैड है, लेकिन ऑन द गो होता हूँ तो यहाँ पे मुझे फ़ोन्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। उसके अंदर भी iPhone 12 mini में आपको तकलीफ तो आनी ही आनी है। और छोटा साइज होने की वजह से जो यहाँ पे स्टीरियो स्पीकर्स दिया एप्पल ने वो उतने ही लाउड है जितने iPhone 12 के अंदर है, लेकिन क्योंकि छोटा साइज है दोनों स्पीकर्स के अंदर जो डिस्टेंस है वो कम होने की वजह से जो सराउंड साउंड का एक्सपीरियंस आपको बड़े आईफोन्स के अंदर आता है वो इसके अंदर नहीं आता है। ये भी एक ट्रेड ऑफ है छोटे साइज होने का। अब अगला रीजन भी एक इंपॉर्टेंट रीजन है यहाँ पे, iPhone 12 mini के सेल्स आखिर खा रहा है तो कौन सा आईफोन खा रहा है? एक आईफोन जो इसके सेल्स खा रहा है वो है iPhone 12। iPhone 12 क्यों? क्योंकि ये आईफोन भी 6.1 इंचेस का होने के बावजूद इतना बड़ा नहीं है जितने लास्ट ईयर के iPhone 11 या उससे लास्ट ईयर का आईफोन 10R था। क्योंकि आपको मैं बता चुका हूँ इसके फ्लैट साइड्स है, इसके बेजल्स जो है बहुत ज़्यादा पतले हैं उन आईफोन्स के मुकाबले, क्योंकि यहाँ पे ओलेड डिस्प्ले है और सिर्फ दस हज़ार रुपये का फ़र्क है इंडिया के अंदर इन दोनों आईफोन्स के अंदर, और यूएसए के अंदर देखेंगे तो सिर्फ सौ डॉलर का फ़र्क है, यानी कि आठ हज़ार रुपये का भी नहीं, तकरीबन साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़र्क है इन आईफोन्स के अंदर। और टैक्सेस मिला लेंगे तो वहाँ पे भी दस हज़ार रुपये का फ़र्क है। जब कोई बंदा सत्तर हज़ार रुपये पे कर सकता है एक आईफोन के लिए तो वो एटी थाउजेंड भी पे कर सकता है। एंड्रॉयड फ़ोन्स के अंदर लो रेंज के अंदर, मिड रेंज के अंदर जो फ़ोन्स होते हैं उसके अंदर दस हज़ार रुपये एक बहुत बड़ी रकम होती है, बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। But when you are paying seventy thousand rupees for a mobile phone, आप और दस हज़ार डाल के अस्सी हज़ार का भी ले सकते हो, उसमें इतना कोई बड़ा डिफरेंस नहीं होता। लेकिन आपको सबसे बेस्ट चीज़ चाहिए होती है जब आप इतने महंगे प्राइस पॉइंट पे एक फ़ोन खरीदते होते हो तब। तो यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है ये भी हमको यही बताती है कि iPhone 12 mini के मुकाबले या 12 प्रो मैक्स, 12 प्रो के मुकाबले जो इस साल का सबसे ज़्यादा बिकने वाला आईफोन है वो 12 mini नहीं या 12 प्रो मैक्स, 12 प्रो नहीं, वो है iPhone 12 6.1 इंचेस वाला। और ये जो सब रीजंस मैंने आपको बताया दोस्तों, इसमें एक और रीज़न भी है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है iPhone 12 mini की poor battery life. Poor battery life ऐसे देखा जाए तो नहीं है, इतनी ख़राब नहीं है बैटरी लाइफ जितनी छोटे पुराने आईफोन्स की आती थी, लेकिन iPhone 12 वगैरह के सामने जो है इसकी बैटरी लाइफ डेफिनेटली कम है। पूरा दिन iPhone 12 mini को अगर आप एक हैवी यूज़र हो तो चलाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। बहुत छोटी बैटरी कैपेसिटी इसके अंदर एप्पल ने रखा है और इतना पैसा डालने के बाद इतनी छोटी बैटरी जो है ये लोगों को कहीं ना कहीं खटकती है। तो नेक्स्ट टाइम के लिए एप्पल को बैटरी कैपेसिटी जो है iPhone 12 mini या iPhone 13 mini जो आने वाला है नेक्स्ट ईयर का आईफोन, उसके अंदर इंप्रूव करनी ही चाहिए, वरना वो भी जो है इसकी तरह flop होने के पूरे पूरे चांसेस है। इंडिया के अंदर iPhone 12 mini का एक और कॉम्पिटिटर भी है जो कि है iPhone 11। iPhone 11 के सेल्स बहुत ज़्यादा हुए इंडिया में। ये सारे आईफोन्स के कंपैरिजन में iPhone 11 बहुत ज़्यादा बिका है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा प्राइस सेंसिटिव मार्केट है। और जब एक मॉडर्न आईफोन आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास मिलता है ऑनलाइन सेल्स के अंदर, तो डेफिनेटली आप उसके लिए जाना चाहेंगे और बीस हज़ार रुपये बचाना चाहेंगे। मैंने भी अपने वीडियोज़ में आपको यही बताया है कि जो स्लाइट इंप्रूवमेंट है कैमरास के अंदर और जो आपको स्क्रीन बेहतर मिलती है iPhone 12 mini में, उसकी जगह iPhone 11 जो है वो ओवरऑल एक बेटर पैकेज है, चाहे बैटरी लाइफ ले लीजिए, चाहे स्क्रीन साइज ले लीजिए, चाहे कोई भी चीज़ आप इसके अंदर ले लीजिए। अब यूएसए में एक और कमाल की चीज़ हो रही है दोस्तों, iPhone 12 mini या फिर इस साल के कोई भी आईफोन्स जो है या पुराने आईफोन्स है उसके अंदर जो बेस्ट परफॉर्मिंग आईफोन है that is iPhone SE 2020। iPhone SE 2020 क्यों? क्योंकि कॉमन सेंस का इस्तेमाल करने का टाइम आ चुका है दोस्तों, दिमाग लगाने का टाइम आ चुका है, पैंडमिक का टाइम है, ऑलमोस्ट सब जगह लॉकडाउन अनलॉक लॉकडाउन अनलॉक का जो है चल रहा है, सब जगह अनरेस्ट चल रहा है, पैसे की मारामारी है, लोगों के पास पैसे नहीं है, तकलीफ हो रही है लोगों को इतने एक्सपेंसिव प्रोडक्ट खरीदने में। आईफोन एसई ऑलमोस्ट आपको सेम परफॉर्मेंस देता है, मैंने स्पीड टेस्ट वगैरह करके रखे, चैनल पे आप जाके देख सकते हैं जितना iPhone 12 mini देता है। और फॉर्म फैक्टर देखिए यहाँ पे 19-20 का फर्क है दोनों डिवाइसेस के अंदर फॉर्म फैक्टर में। अगर आपको छोटा आईफोन चाहिए ही, उस जिसके अंदर टच आईडी भी मिलता है, अभी पास लगा के सब लोग घूमते हैं, टच आईडी आप यूज़ करते हो तो टच आईडी में आपको ज़्यादा जो है कन्वीनियंस रहती है फेस आईडी के मुकाबले। तो यहाँ पे आपको same battery life, almost similar battery life वाला और सिमिलर परफॉर्मेंस वाला आईफोन मिल जाता है आधे से भी कम कीमत में। इंडिया में कितने का मिलता है? सेल में रहेगा तो पच्चीस छब्बीस हज़ार का, सेल में रहेगा तो तीस बत्तीस हज़ार का, thirty two thirty five thousand के आसपास, और ये सेवेंटी थाउजेंड का है। यानी कि आईफोन एसई का प्राइस थर्टी फाइव पकड़ लो तो भी आईफोन मिनी का जो प्राइस है 12 मिनी का, that is double its price. तो जब यहाँ पे सिमिलर बैटरी लाइफ मिल रही है, सिमिलर परफॉर्मेंस मिल रहा है, तो कैमरा अगर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप आईफोन एसई 2020 के लिए जा सकते हैं, जो कि जा रहे हैं लोग यूएसए में। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग इसके लिए जाइए, आपको मॉडर्न फ़ोन पसंद तो आप मॉडर्न के लिए जाइए, लेकिन जो रिजल्ट्स बता रहे हैं, जो स्टेटिस्टिक्स बता रहे हैं, वो यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और अगर सत्तर हज़ार डालने ही हैं, देन आईफोन 12 जो है वो लोगों को एक बेटर ऑल्टरनेटिव नज़र आ रहा है iPhone 12 mini के सामने। तो ये था दोस्तों मेरा एनालिसिस iPhone 12 mini के फ्लॉप होने पे, जो कि अभी करेंटली अपने आप में साबित कर रहा है कि एक फ्लॉप आईफोन है। हो सकता है कि कुछ ऐसे डिस्काउंट्स निकल के आए, कुछ ऐसे स्कीम्स निकल के आए, कुछ ऐसे ऑफर्स निकल के आए iPhone 12 mini पे, जो इसको ट्रूली वैल्यू फॉर मनी बनाए। है फ़ोन बहुत ही प्यारा, है फ़ोन बहुत ही खूबसूरत, है फ़ोन फैंटास्टिक और बहुत ही अच्छी चीज़ है, छोटा सा है, वन हैंडेड यूज़ के लिए परफेक्ट है, बट ये इतने सारे जो ट्रेड ऑफ्स है इसके अंदर, ये इसके फ्लॉप होने का रीज़न बनते जा रहे हैं। आप लोग बताइए दोस्तों आपका क्या है थॉट्स इस सब के बारे में, जो भी आप सोचते हैं let me know in the comment section below. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.